AI ने दिखाया आज कैसा दिखता होगा अंडरवर्ल्ड डॉन। जी हाँ, dawood ibrahim को लेकर ये खबर सोशल मीडिया पर छाई है कि उसे जहर दे दिया गया है और वो कराची के एक अस्पताल में भर्ती है। लोगों के मन में सवाल है कि आखिर दाऊद अब कैसा दिखता है। इसी बीच दाऊद की AI यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से कई तस्वीरें तैयार की गई है। जी हाँ, दाऊद की AI photos दिखाएंगे आपको। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Dainik Jagran का शो Social Viral और मैं हूं आपके साथ वंशिका। वही हमारे शो में पहले वीडियो की बात करें तो अर्जेंटीना में आए भयंकर तूफान के कारण कई लोगों की जान चली गई है। हालात ये है कि अर्जेंटीना में 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही है और इन हवाओं को चपेट से हवाई जहाज भी नहीं बच पाया। एयरपोर्ट पर खड़ा एक विमान तेज हवाओं के चलते 90 डिग्री तक घूम गया और वहां खड़ी सीढ़ियों से टकरा गया। दरअसल विमान अर्जेंटीना के राजधानी ब्यूनस आयर्स के जॉर्ज नेब्रो इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर खड़ा था। हालांकि तेज हवाओं से एयरपोर्ट पर खड़ा विमान भी नहीं बच पाया। जैसे कि हवा का रुख तेज हुआ वैसे ही विमान भी एयरपोर्ट पर 90 डिग्री तक घूम गया। इस दौरान विमान के पास सीढ़ियां भी थी। विमान की चपेट में आने से सीढ़ियां क्षतिग्रस्त हो गई और साथ ही विमान को भी नुकसान पहुंचा है। फिलहाल घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि अर्जेंटीना में भीषण तूफान से 16 से अधिक लोगों की अभी जान चली गई है और तूफान ने सबसे पहले 16 दिसंबर को ब्यूनस आयर्स से लगभग 570 किलोमीटर दक्षिण में बंदरगाह शहर बाहिया ब्लैंका में दस्तक दी थी। इससे इमारतों को नुकसान पहुंचा था। वहीं अब बात करें अगले खबर की तो खबरें आ रही है कि पाकिस्तान में छिपे भारत का मोस्ट वांटेड आतंकी dawood ibrahim को जहर दे दिया गया है और उसकी हालत काफी नाजुक है। उसको कराची के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पाकिस्तानी पत्रकार आरजू काजमी समेत कई लोगों ने बताया है कि इस खबर के आते ही पाकिस्तान में Facebook, एक्स और यूट्यूबर और गूगल सर्विस डाउन हो गई है, जिससे कोई कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा। dawood ibrahim दुनिया से काफी दूर है और इंटरनेट पर भी उसकी कोई तस्वीर नहीं है। जी इंटरनेट पर dawood ibrahim की 2 से 4 तस्वीरें ही हैं। खबरें आई थी कि तस्वीर में जहां जवान dawood ibrahim की मूछें थी, वही अब उसने मूछ को हटा लिया है। बिना मूछ के दाऊद की एक तस्वीर तो आई थी लेकिन वो क्लियर नहीं थी। लेकिन AI की मदद से देखा जा सकता है कि आज dawood ibrahim कैसा दिखता होगा। AI ने इंटरनेट पर मौजूद dawood ibrahim की तस्वीरों में अपना बदलाव कर दिखाया है कि 65 साल के आसपास का dawood ibrahim कैसा दिखता होगा। सालों पहले जो तस्वीर आई थी उसमें दाऊद की मूछ नहीं थी, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि दाऊद ने फिर मूछें रख ली हो। ऐसे में AI ने बिना मूछ वाली और मूछ वाली इमेज दिखाई है। उम्र को देखते हुए लगता है कि dawood ibrahim के सफेद बाल होंगे। ऐसे में AI ने बालों को भी सफेद कर दिया है। वही अब बात करें हमारे अगले वायरल वीडियो की तो Bollywood के दबंग सलमान खान के छोटे भाई सोहेल खान ने 29 दिसंबर को अपना जन्मदिन मनाया। इस दौरान बिग ब्रदर सलमान खान के अलावा सलीम खान, हेलन सहित उनके परिवार को स्पॉट किया गया।
हालांकि सोहेल खान की बर्थडे पार्टी से निकलते हुए टाइगर 3 एक्टर सलमान खान का एक वीडियो तेजी से इंटरनेट पर वायरल हो रहा है, जिसमें भाईजान पेपराजी पर गुस्सा होते हुए नजर आ रहे हैं। सलमान खान का उनसे दूर रहने का इशारा करते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद फैंस इस पर अलग-अलग तरह की प्रतिक्रिया जाहिर कर रहे हैं। इस वीडियो को इंस्टेंट Bollywood ने अपने आधिकारिक इंस्टाग्राम पेज पर शेयर किया है। इस वीडियो में सोहेल खान की बर्थडे पार्टी से बाहर निकलते हुए वह पहले अपने माता-पिता को गाड़ी में बिठा रहे हैं और उसके बाद वह जैसे ही अपनी गाड़ी के करीब पहुंचते हैं। हालांकि वीडियो में सलमान खान पीछे भीड़ के चिल्लाने की आवाज सुनते ही थोड़ा झल्लाते हुए नजर आ रहे हैं और इस वीडियो में वह गुस्से भरी निगाहों से पेपराजी को देख रहे हैं और उसके बाद अपने हाथ से उन्हें पीछे हटने का इशारा करते हुए कहते हैं कि पीछे हट जाओ। सलमान खान को इतने ज्यादा गुस्से में देखने के बाद सोशल मीडिया पर यूजर्स तरह तरह के रिएक्शंस दे रहे हैं। जी हां, एक यूजर ने कमेंट करते हुए लिखा कि शाहरुख खान कभी भी ऐसा गुस्सा नहीं होते हैं, यही फर्क है बस दोनों में। दूसरे यूजर ने लिखा, सलमान खान भाई तो पेपराजी को आंखों से डरा रहे हैं। वही अब बात कर ले हमारे आखिरी वायरल वीडियो की, तो जी हाँ, आखिरी वायरल वीडियो है महाराष्ट्र के पुणे से। महाराष्ट्र के पुणे से देश को शर्मसार करने वाला एक मामला सामने आया है, जहां एक साउथ कोरिया की फीमेल ब्लॉगर के साथ छेड़खानी का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। साउथ कोरिया की यूट्यूबर कैली इंडिया घूमने के लिए आई हुई है और इस दौरान कैली जब पुणे की सड़कों पर ब्लॉग वीडियो शूट करते हुए लोगों से बातचीत कर रही थी, तभी एक युवक ने उनके साथ छेड़खानी की और ये वीडियो में रिकॉर्ड हो गया, जो तेजी से अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस हरकत में आई और कोरिया वीडियो ब्लॉगर से छेड़छाड़ करने वाले युवक को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की तरफ से कार्रवाई की गई है, वहीं आगे की जांच की जा रही है। सोशल मीडिया पर वायरल हुए वीडियो से साफ देखा जा सकता है कि कैली सड़क के आसपास से लोगों से बातचीत करते हुए वीडियो शूट कर रही है, तभी एक युवक वहां आता है और जबरदस्ती कैली से कंधों पर हाथ रखता है। दो अन्य लोग भी कैली के पास आकर खड़े हो जाते हैं। पास खड़े लोगों में से एक आरोपी युवक को कह रहा है कि इतनी दूर क्यों खड़ी हो, उसे पकड़ लो। और इस दौरान आरोपी साउथ कोरियन युवती से कंधों पर जबरन हाथ रखता है और उसे गले लगाने की कोशिश करता है। कैली उसे पीछे छुड़ाने की कोशिश कर रही होती है और ये सब वीडियो में रिकॉर्ड हो रहा होता है। इसके बाद कैली वहां से बाय नमस्ते बोलकर निकल जाती है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। लोग वीडियो पर कमेंट कर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं और भारतीयों को तरफ से कैली को सॉरी बोल रहे हैं। वहीं पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए आरोपी युवक को गिरफ्तार कर लिया है। तो वही Social Viral में आज के लिए इतना ही। हमारा शो आपको कैसा लग रहा है हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वायरल वीडियोस के लिए देखते रहिए Dainik Jagran.